अब आपने जित्ते रूल्स पढ़ लिये अब उनको अपन प्राक्टिस कर लेते हैं ठीक है तो अपनी प्राक्टिस में फिर्स क्वेशन मैं जो ले रही हूं वो है मेरे पास C double bond C यहाँ पर है H यहाँ पर OME यहाँ पर मेरे पास है NME2 और यह है मेरे पास F अब इस एक्जामपल में आप देखो इन दोनों में से किसको हायर प्राइटी दोगे यह हाइड्रोजन है यह ऑक्सिजन है फिर्स आतम यदि अलग होते हैं तो हम किसको प्राइटी देते हैं जिसका अटॉमिक नमबर ज्यादा है यहाँ पर नाइट्रोजन है और फ्लोरीन है तो मुझे हायर प्राइटी देनी है F को इसे मेरा यह आंसर होगा Z क्योंकि हायर प्राइटी ग्रूप आरोंदे सेम साइड इसलिए उसका अंसर हो गया Z second example मुझे लेना है यदि यहाँ प पर यह 18 है यहाँ पर यह मतलब ही मिथाईल आप सबको पता होगा मिथाई अब देखो यह एच और यह डी है जब आइसोटोप से होते तब क्या रूल था अटॉमिक नमबर तो दोनों का सेम है तो नाचुलिक नमबर सेम है तो हमें अटॉमिक मास पर डिसाइड करना हो है जिसका अटॉमिक मास 16 है और यह वो है जिसका अटॉमिक मास 18 है तो इसका ज्यादा मास हो जाएगा इसलिए हायर प्राइटी है और इसलिए क्योंकि दोनों हायर प्राइटी गृप सेम साइट पर हैं हमने इसको बोल दिया जेड अब हमारे पास नेक्स्ट एक्जाम् CH2 CD3 और यहां पर हमने लिया CD2 CH3 CD2 CH3 यहां हमने ले लिया CH3 और यहां हमने ले लिया H ठीक है अब यहां पर देखो पहला यह कार्बन है कार्बन है उसके बाद यह एच है और यह डी है तो ड्यूटेरियम डेसाइड करेगा यह ओवर अब देखोगे तो यह पहला कार्बन सेम है फिर दूसरा भी यहां कार्बन ने दूसरा भी यहां कार्बन है बागी दोनों यहाँ पर deuterium है आप समझ रहो हम इसको ऐसे लिखे यह दि ऊपर वाले ग्रुप को लिखे तो C फिर C फिर यह D है और यह है और इधर आप देखो तो क्या है C यह D यह D यह C और फिर H है यह Carbon यह Carbon यह भी Carbon यह विकारबन अब यह दोनों hydrogen है और यह दोनों deuterium है इसलिए इन deuterium ने decide किया तो higher priority हमने इसको दी और यहाँ पर higher priority इसको मिलेगी क्योंकि यह Carbon है और यह hydrogen है इसलिए कौन सा कहलाएगा यह कहलाएगा E, क्योंकि higher priority वाले opposite side पर है, इसलिए ये कहलाएगा E, this is E, क्योंकि higher priority groups are on the opposite side. एक और example लेते हैं अपन, CH3, C, CH2, CH3, आप अपने आप से करिये, फिर हम आपको explain करेंगे, अब आप कुछ examples खुछ से करते जाओ, और फिर हम answer compare कर लेते हैं. झाले जाओगा झाले कर लेते हैं. झाले कर लेते हैं. एक रषद कर लेते हैं. झाल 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 चलो इनको अपन देखें ये एक्जाम्पल सपन करते हैं चलो यहां पर आपको बिल्कुल आइडिया हो गया है कि इसको हायर प्रायर्टी मिलेगी और इन दोनों में किसको हायर प्रायर्टी मिलेगी छीएजटो सेम है तो हम ऑक्सिजिन और क्लोरीन से देखेंगे हमें पता है क्लोरीन का अटॉमिक प्रायर्टी ज्यादा है और अटॉमिक को यहां पर first point of difference है में second point of difference में यह carbon carbon same है पर यह 2 hydrogen से attached है यह एक fluorine से attached है इसको higher priority मिलेगी और यह opposite side है इसलिए यह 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 यहां पर आप देखो भी आपने order याद किया था otherwise इसको देखो तो यह carbon 3 carbon से attached है और यह carbon 2 carbon से attached है तो आपको priority इससे मिलेगी आपने भी देखा था ना वैसे जब order पूरा sequence याद की थी तो आपको पता था C triple bond C को हमने C double bond C को priority दी है पर यह order याद नहीं है तो इसका मतब आप यह देखो कि एक carbon के साथ यह triple bond है मतब वो carbon 3 carbon से attached है और इस carbon के साथ दबल बॉंड है मतलब यह 2 carbon से attached है तो नाच्रूरली आप हाय प्राइटी इसको दोगे यहाँ पे एक carbon 2 carbon से attached है यहाँ पे का बने की carbon से attached है इसलिए आप इसको priority दोगे दोनों सेम साइट पे हैं यह जड है यह वाला case देखो पहला nitrogen है और यहाँ पहला carbon आप किसको priority दोगे nitrogen को यहाँ पे दिया आप देखोगे तो यहाँ पे carbon यह भी carbon ठीक है यह carbon एक ose attached है पर यह carbon double bond हो मत्तब यह carbon 2 ose attached है इसले इसको priority मिलेगी और यह example भी हो गया जिटक अब next question जो हम करना चाहेंगे वो है झाल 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 आप यह एक्जाम्पल्स करते हैं यहाँ पे फर्स पॉइंट ऑफ डिफ्रेंस सेम है यह भी कार्बन यह भी कार्बन झाल जबकि यह वाला कावन तीन कावन से टाल है तो अपने इसको प्राइट़ी कार्बन ये कार्बन इसके 2 ये यहां पर आपको दिखरा ओंगां CO, robot से लो प्याइर से मिसाफ इसको प्राइट़ी बेंजीन रिंग को हमने फिनाइल फिनाइल ग्रुप को C triple bond C से higher priority दी थी, तो ये दोनो higher priority group same side पे हो गए, तो हमने इसको बोला Z, अब यहाँ पे देखो CO CO same है, यहाँ पे O है, यहाँ पे CL है, तो हम इसको priority देंगे, यहाँ पे CO H, C H O है, आपको पता ये carbon 3 oxygen A की है और double bond O मत अब 2 oxygen से attached है, तो यह carbon 3 oxygen से attached है, यह carbon 2 oxygen से attached है, इसको priority मिली और यह हो गया E, I hope आप सबको बात समझ में आ रही होगी, हमने priority order के जो rules decide किये थे, उसकी basis पर ही हम यह सारे questions कर रहे हैं, अब next और questions देती हूं, दो चार आपको, आप वो भी करके देख लो, आप से हो रहे हैं क आपको झाल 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 आप ये एक्जाम्पल सपन कर लेते हैं, इसमें आप देखो, यहाँ पे देखना अपने को, इधर ये वाले को इसको प्रायर्टी देंगे और इसमें इसको प्रायर्टी देंगे, ये सेम साइट पर है, इसलिए ये हो गया, यहाँ पे एक काबन, दो काबन से टाइज़ रहे, यहाँ पे भी एक काबन, दो काबन से टाइज़ रहे, फिर अपन ने आगे देखा, तो आगे वाले पॉइंट पे एक काबन, तीन हाइड्रोजन से टाइज़ रहे, पर ये काबन फिर 2 carbon से attached है, इसलिए हमने priority इसको दी, वैसे उस table में भी आपने देखा था, हमने C double bond C को isopropyl के उपर higher priority दी थी, पर इसका कारण क्या है, आप बोलोगे ये carbon 2 carbon से attached है, ये भी 2 carbon carbon से attached है, ठीक है फिर nix पे चलो, तो nix पे चलोगे, तो nix वाला carbon भी 2 carbon से attached है, पर इसके 2 carbon 2 carbon से attached नहीं है, और इसमें O है, इसमें C है, तो naturally हमें O को priority देनी थी, तो O, sorry ये गलत हो गया, यहाँ पे हम यदि O को priority दे रहे हैं, तो ये higher priority है, इन दोनों ग्रुप्स में ये higher priority है, ये आप देख रहे हो, डैश पे है, ये आप देख रहे हो, वेच पे है, दोनों opposite side पे है, इसलिए E होगा, इधर ध्यान से एक बार फिर से देख लो, हमें पता इन दोनों में से higher priority इसको देना है, इधर हम देख रहे है, तो O का atomic number carbon से ज़्यादा है, इसलिए इसको higher priority दी, ये डैश पे है, ये वेच पे है, मत अभी opposite side पे है, इसलिए ये E हो गया, अब यहाँ पे देखो, ये H दोनों opposite side पे है, इसलिए ये E है, इसके H same side पे है, इसलिए ये Z है, मुझे priority Z को देनी है, तो यदि मैं इसको देखू, ये देखू, तो ये दोनों opposite है, इसलिए final answer E है, देखो एक बार फिर से सुनो, अभी मैंने बताया था, कि W bonded carbon से जो दो groups attached है, देखो, य ये वाले group में, ये दो H opposite side पे है, इसलिए ये E है, ये वाला जो है, ये E है, इसमें दोनों same side पे, इसलिए Z है, हमने पढ़ा था कि हम Z को priority देंगे, तो ये higher priority, ये higher priority दोनो opposite side पे है, इसलिए ये हो गया E, पर इसको यदि देखो, तो फ्लोरीन और आयोडीन में से इसको higher priority दोंगी, इधर देखो, ये दोनों same side पे है, इसलिए ये Z है, ये दोनों same opposite side पे है, तो ये E है, ये आप देख रहे हो, मैं यहाँ पे consider कर रही हूँ, ये वाले case को ले रही हूँ, आयोडीन को ज्यादा priority दी, अब इन दोनों में से जब decide करने की बारी आई, तो दोनों H य इसलिए मेरा answer E होता है, तो इस तरह आपके पास ये सारे examples हो गए, जहां पे हम E और Z nomenclature करते हैं, तो हमारे पास अब double bonded चीज़े रहती, especially carbon, double bond carbon, या ring हो जिसमें carbon और carbon के बीच में bond हो, तो या तो हम cis trans कहते हैं, या हम EZ करते हैं, उसके अलावा भी जब बहुत सारे carbon atoms एक लाइन में होते हैं और वहाँ पर double bonds होते हैं, तो हम हर double bond के cross भी EZ define करते हैं, तो वो वाले examples ले ले लेते हैं, उसके बाद हम जाएंगे sin और anti पर, अब अपन देखें, C double bond N, हमने C double bond C को निप्टा दिया, हमने cyclic LK इसको निप्टा आया, अब हम करें कि C double bond N में कैसे होगा GI, उनमें normally दो cases हम देखेंगे, oxyme और imines, हाला कि Azo जहाँ पर N double bond N होता है, वहाँ पर भी GI होते हैं, concept स्वही वाले लगते हैं, तो oxyme में ऐसा है, कि जब मेरे पास L2 oxyme होगा, आप सब समझते हो, oxyme का formula यह होता है, यहाँ पर L2 oxyme मतब जो aldehyde से oxyme बनता है, जो aldehyde से, aldehyde से बनता है मतब यदि मेरे पास एक RCHO group है और उसका मैं hydroxyl amine से reaction कराती हूँ, RCHO group का मैं RCH double bond O group का, यदि मैं hydroxyl amine से reaction कराती हूँ, तो मुझे जो compound मिलता है, वो कहलाएगा L2 oxyme यह aldehyme में, तो इस aldehyme में यह rule है कि जब H और OH सेम साइट पर होंगे तो sin, नहीं तो anti, जैसे यह exam, यह इसमें ऐसा होगा, जब H और OH सेम साइट पर हैं, तो वो कहलाएगा sin और H और OH opposite साइट पर हैं, तो हम कहेंगे anti, और keto oxyme में naming अलग तरस हो जाती है, nomenclature अलग हो नहीं कहाना है कि OH के सेम साइट पर कौन है और opposite साइट कौन है, आप example देखो, यहाँ पर OH के सेम साइट पर मिथाईल है, और opposite साइट पर 30 है, तो हम क्या करते हैं, हम बोलते है, sin, deepen और जब हम इसको एंटी के फॉर्म में लिखना तो हम लिखेंगे एंटी इथाइल फिर हम लाम लिखेंगे मिथाइल और फिर हम लिख देंगे कीटो ऑग्जाइम कि आपको समझ में आ रही है जब अक्षाइम है तो वहां पर हमारे पास एंपे ओच है और कारवन पर एच है तो हम एच और फिर येदि एच और वह एच्जाइम में कारवन पर लगा एच नाइटोजन पर लगा ओवेज इव रखिवे और ऑड़ ऑगजाइम में कृपल same side पर है और कौन सा आर्ग पॉपजट साइट पर है जैसे यहां पर हम कहेंगे इसके same side पर methyl है न तो हम बोलेंगे sin, methyl, ethyl, ketoxyme इसका मतलब साफ है कि sin है मतलब और methyl है मतलब OH और methyl same side पर है यहां पर हम बोल रहें anti-ethyl मतलब OH के opposite में ethyl है तो naturally methyl same side पर हुआ तो इस तरह इनकी नेमिंग होगी जब हमारे पास oxyme होंगे aldoxyme या ketoxyme में हमारे पास एक अलग system चलता है उसमें यह system चलता है कि nitrogen के साथ जो भी group लगा हुआ है यदि वो carbon पर लगे हुए groups में से lower priority के साथ है तो वो sin है otherwise anti है जैसे यह example में nitrogen पर लगा हुआ group hydrogen carbon पर लगा हुआ group methyl और hydrogen है और hydrogen का क्या है lower priority है methyl के comparison में तो इसको हम बोलेंगे sin यहां पर यह आप देखोगे तो nitrogen पर group लगा हुआ ethile और यहां पे जो group लगा हुआ है यह इत्याइल जो है वो क्या है higher priority group है यह lower priority group यह lower priority ग्रुपा की opposite slite में लगा हुआ है इसलिए हम उसको बोलेंगे anti यहां पे इसका d इसके lower priority group के साथ same है इसलिए हम इसको बोल रहे है by यह lower priority इन दोनों में से इसको लोग प्राइटी मिल रही है यह दोनों सेम साइट पर है इसलिए हमने इसको बुला है सिन तो माइन्स के केस में थोड़े से रूल अलग हो जाते हैं यह आप याद रखोगे और फिर हम बाकी वाल एक्जामपल देख लेते हैं कि उनमें हम जी आई कैसे ब इसमें एक्जामपल में जब हम रूल अपलाइक करते जाते हैं तो वो अटॉमाटिकल हमें याद हो जाते हैं और हमें एक्स्ट्रा एक्शत नंहीं करना पड़ता है तो यह आपके पास ऑक्जाम इसकी और रिफ्रूल लिखे हुए हैं आप इनको नोट करो और इनको तो revise करो और फिर हम इनके और questions करते हैं, यह कुछ और example देखते हैं, चलो यहाँ पर numbering करते है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यहाँ पर second पर double bond है, 4 पर double bond है, 6 पर double bond है, पर आप देखो, यह इदर same side गए, यह भी same side गए, यह भी same side गए, यह भी same side गए, तो हम लिखेंगे, 2, Z, 4, Z, 6, Z, 2 पर भी Z है, 4 पर भी Z है, 6 पर भी Z है, यहाँ पर देखे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, देखो, यहाँ पर यह इधर जा रहा है, यह opposite side पर जा रहा है, मतब 2 पर क्या है, E, 4 पर यह भी इधर जा रहा है, यह group भी इधर जा रहा है, तो 4 पे है Z, 6 पे दोनों ये भी इधर, ये भी इधर, इससे 6 पे भी Z ये देखो, ये और ये group opposite जा रहे है, इसलिए ये E, ये दोनों ग्रूप same side पे जा रहे है, इसलिए Z, यहाँ पे आप देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 यहाँ पर 2 के दोनों ग्रूप एक इस सेट जा रहा है कि इस सेट तो हम बोलेंगे 2E, 4 के दोनों ग्रूप सेम साइड है तो 4Z, 6 के भी दोनों ग्रूप सेम साइड है तो 6Z इस तरह हम इनकी naming करते हैं हर double bond के वहां को बताना पड़ता है कि वो E form है कि वो Z form है यहाँ पर आप देखो यह double bonded groups हैं दोनों carbon और nitrogen के बीच में double bonded पर एक carbon पर दोनों ग्रूप सेम लगे हैं इसलिए इसमें नहीं होगा हम lone pair को भी एक group consider करते हैं पर एक carbon पर दोनों ग्रूप सेम है तो GI होई ही नहीं सकता यहाँ पर carbon पर भी दोनों ग्रूप सेम है और oxygen पर दोनों लोन पर हैं इससे यहाँ पर भी GI नहीं हो सकता यहाँ पर आप देखो यह दो groups तो अलग हैं पर दोनों लोन पर तो एक ही बात होगे सेमी चीज होगे इसलिए यहां पे भी जी आई नहीं होगा पर इसी में यह दिए एच पॉजिटिव डालते हैं और एच पॉजिटिव लग गया तो अब आप देखो यह दो गुरूप सा लगे कारवन पर और ऑक्सिन पर भी एक हाइडोजन है और एक यह लोन पेर है इससे अब यहां लोन पेर के जगे एच आ गया अब यह नाइट्रोजन पर यह डबल बॉंड गुरूप पर कारवन और नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉंड है कारवन पर दोनों गुरूप सा लग लगे हैं पर नाइट्रोजन पर दोनों गुरूप सेम लगे हैं इसलिए नहीं होगा इस केस में देखो यहां पर आपके पास double bonded oxygen पर दोनों लोन पेर है दोनों ग्रुप सेम है इसलिए जी आई नहीं होगा इस वाले केस में यदि आप देखते हो आप मेरी बात समझ रहे हो न कि यदि लोन पेर भी किसी double bonded आटम पर लगा हुआ है तो हम उस लोन पेर को भी एक ग्रुप जैसे कांसिडर करेंगे यदि एक double bonded आटम पर दो लोन पेर है तो जी आई शो नहीं कर सकता वैसे ही इसका यदि मैंने टॉटमर बनाया तो यह टॉटमर बना अब मैं यहां पर देख रहे हूं आप देखो यह यहां देखा जा रहा है यहां पर यहां जब हम देख रहे हैं तो इस कार्बन पे हैं और मितफैल हैं दोनों अलग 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 गृप हैं इस कार्बन पे भी मितफैल और ओ यह नहीं है क्योंकि यह double bonded oxygen पे दो लोन पहर है इसलिए जी आई नहीं है पर इसी में यदि एच पॉजिटिव मैंने डाला तो अब मेरे पास इस काबन पर दो अलग रुपे इस ऑक्सिजन पर भी दो अलग रुपे एक हाइड्रोजन है और लोन पहर है इसलिए इसमें भी जी आई है और यदी मैंने इसका तुमर बनाया इस तरह तो आप ये वाले यहां पर देख रहे हो आप यहां पर क्या देख रहे हो आपके पास C double bond N है C पर एक तरफ OH है एक तरफ CH3 है यहां पर एक तरफ lone pair है और एक तरफ है इसलिए यह भी जी आई शो करेगा तो यह आपके पास different type of examples होगे जहां पर आप देख सकते हो कि हम किस तरह जी आई की बात कर सकते हैं जब बहुत सारे double bonds होते हैं तो हर double bond के वहां पर आपको बताना पड़ेगा कि E है या Z है यदि कहीं पर lone pair है double bonded के case में तो lone pair को भी आप as a group consider करते हो और फिर decide करते हो तो यह सारे आप examples आप note कर लिए कुछ cases ऐसे हैं जो molecule जो था वो जी आई शो कर रहा था या नहीं कर रहा था पर किसी से reaction के बाद उसका isomerism change भी हो सकता है इस टोके तो आप यह चीज़े note कर लो